इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनिट से ली गई हैं। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करतेın। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। seroflo 250 inhaler दो दवाओं से मिलकर बना है जो श्वसन नली को खोलता है और सांस लेना आसान बनाता है इसका उपयोग दमा सांसों की घरगराहट और सांस फूलना और chronic obstructive pulmonary disorder फेफ़णों की एक बीमारी जिसमें फेफ़णों में हवा का प्रवाह रुख जाता है के इलाज में किया अधिक्तम तक पहुँचेगा इस दवा को असरदार होने के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए इसलिए आप इसे लेते रहें चाहे आपको कोई लक्षन न हो इसका मतलब है कि दवा का असर हो रहा है अगर आप इसे लेना बंद कर दे तो दमा और chronic obstructive pulmonary disorder को की स्थिती और भी खराब हो सकता है अचानक होने वाले अस्थमा अटैक से रहत पाने के लिए इसका इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए अगर अस्थमा अटैक आ जाता है तो अपने त्वरित रहत inhaler reliever का इस्तेमाल करें इस दवा से लाब प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपनी inhaler टक्नीक सही रखें अन्यथा यह वी काम नहीं करता है इसके सबसे आम दुश प्रभाव में चली आना उल्टी श्वास नली में संक्रमन मूह में फंगल इंफेक्शन सिर्ध दर्ध आवाज भारी होना गले में खराश खांसी म उसको स्केलेटल पेन, हड्डियों, मांस्पेशियों या जोडों में दर्ध और हृदय गती बढ़ना है अगर आपको यह हो जाए तो इसे लेना बन न करें बलकि अपने डॉक्टर से बात करें इन्हेलर का इस्तिमाल करने के बाद अपने मूह और गले को पानी से धोकर य आमतौर पर आपको अस्थमा को और खराब करने वाली स्थितियों से बचने की कोशिश करना चाहिए और धूम्रपान न करने की कोशिश करना चाहिए अगर आप गर्भवती है या स्तनपान करा रही है तो डॉक्टर से पूछे कि यह दवा लेना सुरक्षित है या नहीं इ अगर आपको यह विडियो पसंद आया है तो इस विडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें जिससे आपको भविश्य में और ऐसी विडियो देखने को मिलती रहें धन्यवाद